कहानी की सुरुआत होती है अमिरिका की महसूर लोयर जुलियन मेंटल से जो बहुत ही अमिर था जुलियन के पास वो सब कुछ था सक्सेस्फुल प्रोफेशन पॉस बंगला फिरारी जैसे महंगी गारी और प्रैवेट जेट उसने जिंदगी में सब कुछ पा लिया था फिर वह खुष नहीं था उसे समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर ऐसा क्यों हैं हर चीश तो उसके पास है फिर भी वह संतुष्ट क्यों नहीं है कहने को तो जुलियन के पास हर वह चीश थी जिसे वो पाना चाहता था लेकिन फिर वह हमेशा स्ट्रेस में रहता था वह 55 साल की उम्र में ही 80 साल का दिखता था उसके बाल भी और समय सफेद हो चुके थे जुलियन ने बच्पन से ही सोचा था कि जब वो बहुत अमीर बनेगा तो बहुत खुस रहेगा लेकिन उम्र के इस पड़ाव पर आकर जुलियन को पता चला कि उसका सोचना गलत था यह जरूरी नह जुलियन ठीक होकर घर वापस आ गया सबसे पहले उसने अपना घर और फिरारी गाड़ी बेज दी वह अब खुसी के तलास में जाना चाहता था इसलिए वह इंडिया आ गया यहां पर वह हिमाले के सिवाना में सीध साध्यों के पास ग्यान और खुसी के रहस्त पाने चला वह आ रही है पक्षी चाह चाहा रहे हैं बगिचे में एक तरफ एक बड़ा सा लाइट हाउस है तभी उस लाइट हाउस का गेट खुलता है और एक बड़ा सुमो पालवान बाहर आता है सुमो पालवान ने केवल एक पतली तार वाला अंडर वेर ही पान रखा है सुमो पा पारियों की और एक रास्ता दिखता है जिस पर डायमंड बिच्छे हुए होते हैं वह रास्ता सची खुसीक तरफ ले जाता है सुमो पालवान उस रास्ते पर चलने लगता है और धिरे धिरे वह तुम्हारे आँखों से ओजल हो जाता है इतने पर ही साधों ने कहानी खत्म क अगर हम बगीचे में अच्छे बीच डालेंगे तो हमें अच्छे फल देने वाले वरिक्ष और खुस्वदार फूल मिलेंगे लेकिन अगर गंदगी डालेंगे तो दुरगंध आएगी बगीचा गंदगी का ठेर बन जाएगा इसलिए हमेशा आप भी अपनी दिमाग में अच्छा और पोजिटिव बाते डालें दुसरों के लिए दाया सहनु भूती और हेल्प की विचार ही ब्रेन में पालें इससे आपका ब्रेन एक सुंदर बगीची सा महकता रहेगा इससे आपको सची खुसी और पीस ऑफ माइंड मिलता रहेगा कभी भी नेगेटिव ना स देखें उन्हें अंदर ही आने ना दे हमेंसा अपने ब्रेन के ब्रेन के और सती में सुंदर बनाई नवर टू जपला다고 उसे ही और से चलते रहेगार यहांप आप मंजिल को पालेंगे और भटकाव से बचे रहेंगे बहुत से टीनेजर गलत आदतों में पढ़ जाते हैं क्योंकि वह अपने लिए एक उचित गोल्स नहीं बना पाते हैं गोल्स का मतलब नौकुरिया गारी बंगला ही नहीं होता बलकि गोल्स सौट टर्म के लिए भी ह हो सकता है एक दिन का भी हो सकता है एक महिने का भी हो सकता है जैसे टीनेजर अगर बोडी बनाने का गोल्स बना ले डेली 5-10 मिनट एकसर साइज करते रहे तो भटकने से बच जाएगा क्योंकि अब उसके पास गोल्स है जो उसे रास्टा दिखाता रहे गा वह किसी भी लुकने वाली improvement या progress आपने कभी सोचा है कि सुमो पहलमान इतने भारी भरकम कैसे हो जाते हैं और इतने अच्छे पहलमान कैसे बन जाते हैं क्योंकि वे काईजन के करेंगे तो एक साल बाद आपकी बोडी में बहुत ज्यादा फर्क नजर आने लगेगा आप यहां के दिखेंगे बहुत सारी पतली wires होती है जब सारी तारे एक अठी हो जाती है तो फैडल वायर बहुत ही ज्यादा तभी एक दिन बोडी बिल्डर जैसी बोडी पा सकेंगे सेल्फ कंट्रोल से लाइफ के हर छेतर में सबस्ता प्राप्त किया जा सकता है दोस्तों साधू काते हैं सुमो रेश्टलर को जो गोल्डेन वाच मिलती है वो हमारे जीवन में समय के महत्व को दर्साता है हर किसी के पास दिन में 24 घंटे ही होते हैं फिर चाहे वो कोई मिलियनियर हो या कोई गरीब लेकिन हर कोई इन 24 घंटों को अपने अपने धंग से बिताता है कुछ लोग घंटों बैट कर डे ड्रीमिंग करते रहते हैं कि एक दिन वह बहुत पैसा कमाएंगे गाड़ी होगी बंगला होगा लेकिन वे कुछ करते ही नहीं है लेकिन उसी समय कोई उन सपनों को सकार करने के लिए मेहनत कर रहा होता है जैसे कोई खिलारी प्रैक्टिस कर रहा होता है कोई जीम में बोडी बनाने के लिए प्रैक्टिस कर रहा होता है तो कोई UPSC के तयारी के लिए पढ़ाई कर रहा होता है डेर ड्रीमिंग करनी चाहिए लेकिन कुछ हद तक उसके बाद अपना गोल्स पाने के लिए मेहनत में जुड़ जना चाहिए कुछ लोग 7 बजे भी सो कर उठते हैं और दुसरी तरब कोई जीम से वर्क आउट करके भी आ चुका होता है ऐसा भी नहीं है कि हमें 24 घंटे काम है करते रहना चाहिए लेकिन जो आपके गोल है उन्हें पूरा करने के लिए तो समय देना ही पड़ेगा जैसे अगर बोडी बनानी है तो उसके सपने मत देखते रहिए उठीए और सुरू हो जाईए एक डिसिप्लीन बनाएए और रेगुलरली वो चीज करते रहिए दूस्तों फ्रेंग्ड रोज दर्साता है कि हमेसा साटी को हमेसा कुछ देना चाहिए जैसे गुलाब का फूल अपने सुगंध अपने पास नहीं रखता बलकि सब में बार देता है इसलिए आप कितने भी अमीर क्यों न हो जाए थोड़ी बहुत चरेटी जरूर करनी चाह आती है अगर आपके पास देने के लिए पैसे नहीं है तो आप लोगों को रिस्पेक्ट और काइंटरिनेस तो दे ही सकते हो इसके लिए कोई खर्चा भी नहीं करना पड़ेगा नमर सेवंध पाथ हो डैमांड्स वाला रस्ता लाइफ की छोटी-छोटी खुस्यां का परत उसक्ती यह आफको पाथ हमें बताता है कि पर्जेनट में जीना शीक्वाणस जैसी खुशिया जो आपके चारों और बिखरी हैं उन्हेंption करना सिखुो इन खुशियों के हजारों लाखो एक्जाम पल हो सकते हैं जैसे मां के सांथ बैटकर बातेह करना बच्यों के सांग स सुनना अच्छी किताबे पढ़ना बगीचे में फुलों को देखना दोस्तों के साथ चाय पेना वगेरा इस तरह आप हर दिन हर पल खुशी ढूंड सकते हैं तो दोस्तों पास्ट और फीचर की चिंता छोड़ो और परजेंड के डामन्स पाथ पर खुशी से चलते रहो तो उसके चेहरे पर हमेशा मुस्कान रहने लगा था वह बहुत यंग और हेल्दी भी दिखने लगा था उससे दोबारा कभी स्ट्रेस और डिफ्रेशन भी नहीं हुआ और उसकी बांकी की सारी जिंदगी खुशाली से बीती तो दोस्तों आई होब कि ये बुक समरी आपको प पसंद आए वीडियो को जदा सेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए साथ हमारे चैनल को सब्सक्राब जरूर कीजिए फिर मिलते हैं एकने वीडियो के साथ